Come back to my YouTube channel. आज हम पढ़ेंगे Quantum Mechanics का एक topic Eigen Value Eigen Function. चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम जानते हैं कि आइगन का मतलब क्या होता है। तो इसका मीनिंग होता है प्रॉपर या कैरेक्टरिस्टिक, किसी चीज का एक कैरेक्टरिस्टिक टाइप से या फिर कोई प्रॉपर चीज होना, ठीक। Eigen Function क्या होता है? Eigen Function किसी एक सिस्टम का वो एक फंक्शन होता है जो रिस्पॉन्स करता है कॉम्प्लेक्स स्केलर Eigen Value को, ठीक है। मतलब एक प्रॉपर फंक्शन जो एक प्रॉपर वैल्यू को रिस्पॉन्स करे, ठीक है, Eigen Value Eigen Function कहलाएगा, ठीक। स्केलर मतलब क्वांटिटी होगी, ठीक है, मैग्नीट्यूड नहीं। तो मान लेते हैं y ऑफ टी क्या है, एक Eigen Function है, लैम्डा यहाँ पे स्केलर Eigen Value है, f ऑफ टी क्या है, दूसरा एक फंक्शन है। यानी रिस्पॉन्स कौन कर रहा है, y ऑफ टी कर रहा है, किसके, किसको, Eigen Value को, लैम्डा को, दूसरे फंक्शन के टर्म्स में। अब देखते हैं Eigen Value क्या है। एक स्पेशल सेट होता है स्केलर्स का जो एसोसिएट होता है लीनियर सिस्टम ऑफ इक्वेशन से या फिर मैट्रिक्स इक्वेशन से। जैसे अगर आपको मैं अगर बोलूं यहाँ पे थ्री एक्स, ठीक है, प्लस फोर वाई, तो यहाँ पे जो थ्री और फोर है वो क्या है, Eigen Value है, वो क्या है, Eigen Value. <clears throat> कॉन्सेप्ट देखते हैं। कॉन्सेप्ट में अगर हम लोग देखें Eigen Value या Eigen Function के, तो अगर हम लोग एक साई को ले लें, वो क्या है, एक वेल डिफाइंड फंक्शन है जो ऑपरेट कर रहा है एक ऑपरेटर पी पे, पी कैप पे, जो दो डिफरेंट वेज में, जो दो डिफरेंट वेज में साई को, साई के नेचर को बताएगा, ठीक है। पहला हो जाएगा ऑपरेटर पी, ठीक है, फर्स्ट वे क्या हो जाएगा, ऑपरेटर पी ऑपरेट होगा साई पे, उसे चेंज करेगा किसमें, एक नए फंक्शन में। मान लेते हैं वो क्या है, फाई, यानी पी ऑपरेटर जब साई वेव फंक्शन पे या एक फंक्शन पे लगेगा तो वो उसमें किसमें चेंज ला दे रहा है, दूसरे फंक्शन में ला दे रहा है। छोटा सा एक एग्जांपल, थ्री को अगर मैं एक फोर से मल्टीप्लाई करूँ तो वो क्या हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। या थ्री को एक्स से मल्टीप्लाई करूँ तो उसकी क्या वैल्यू हो गई, एक कांस्टेंट की वैल्यू को एक मैंने वेरिएबल से मल्टीप्लाई किया तो वो किसमें बदल गया, थ्री एक्स में बदल गया, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। तो ये जो न्यू फंक्शन होगा वो क्या होगा, लीनियरली इंडिपेंडेंट होगा साई के लिए, ठीक है। सेकेंड पॉइंट देखते हैं, दूसरा वे क्या था या दूसरा नेचर क्या था, ऑपरेटर पी जब एक फंक्शन साई पे ऑपरेट करेगा तो वो लैम्डा टाइम्स उस फंक्शन के लैम्डा टाइम्स के इक्वल हो जाएगा, यानी पी कैप किसके, पी कैप साई किसके इक्वल हो गया, लैम्डा साई के इक्वल हो गया। पी कैप साई किसके इक्वल हो गया, लैम्डा साई के इक्वल हो गया। तो लैम्डा यहाँ पे क्या है, रियल और कॉम्प्लेक्स नंबर होगा, साई क्या है, Eigen Function, लैम्डा क्या है, Eigen Value, ठीक है, लैम्डा की दो वैल्यू है, ठीक। एग्जाम्पल देखिए, डिफ्रेंसिएशन ये फ़ंक्शन हो गया, ठीक? किसका ऑपरेटर का e की पावर माइनस फोर एक्स तो हमें क्या मिला? Minus four x four times of e की पावर माइनस फोर एक्स यही इक्वेशन इस टर्म्स में है। जहाँ पे इक्वेशन टू से अगर हम इसे कंपेयर करें तो Eigen Function हमें क्या मिला? E की power minus four x eigen value क्या मिला? माइनस फोर ऑपरेटर क्या है? डी बाई डी एक्स ठीक? अब इसका यूज़ क्यों करते हैं? तो Eigen Value यूज़ होता है, ये हमें अलाउ करता है to reduce a linear operation और use to make linear transformation understandable किसी लीनियर ऑपरेशन को रेड्यूस करने में, मान लीजिए एक बड़ा सा फ़ंक्शन है, ठीक है, अगर ये एक डिफ्रेंसिएशन अगर काफ़ी टर्म्स का होता तो हमें ये अगर एक टर्म्स दे देता, काफ़ी लंबा टर्म्स दे देता, ठीक, दो तीन टर्म्स को मिक्स करके तो हम डिफ्रेंशिएट करके उसे क्या करते हैं, रेड्यूस करते हैं तो हमें ये जो Eigen Value होता है, ठीक, वो यूज़ किया जाता है लीनियर ऑपरेशन को रेड्यूस करने के लिए। साथ ही साथ ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन को अंडरस्टैंडेबल बनाता है ताकि वो ईजिली समझ में आए। होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड subscribe करें। Thank you.